नौश्कार दोस्तों alagamWow टो माईचन Ginger तो देख सकते हैं ज्रय का जैसे हम इसको और यह जोस्पाइब हो जाता है इसका नहीं हो रहा है देख सकते है है और यह प्लेंट ब्लिंकिंग हो जाता है तो इसके मेंbacks प्रोब्लेम स्कूराब करंब EPs तो कैसे पता लागाएंगी कि software का problem या hardware का problem है इसके देखने के लिए आपको आपका system में जाना होगा और आपको पता लागाना होगा कि इसका अंदर कौन सी problem है यह जो problem है इसके लिए आपको पिंटल का कोई screw बगरा कुझ नहीं खुलना होगा बस अबर से ही सही हो जाएगा तो चलिए देखते हैं इसमें अंदर कौन सी problem आ रही है और क्या error message दिखा रहा है तो देख सकते हैं अभी हम आ चुके हैं मेरा टेक्स्टों में अभी टाइप करेंगे इधर control run में जाके control panel view device and printer उसके बाद देखिए यहाँ पर मेरा जो इप्सवन का पिंटर है L3100 यह सो ह रहा इसके उपर हम आभी right click करेंगे printer preference उसके बाद जाएंगे maintenance उसके बाद आपको एक option मिलेगा इप्सवन stress monitor 3 देख सकते हैं यहाँ पर जैसे हम क्लिक करते हैं इसमें problem आ रहा है service required और उसका नीचे जो message आ रहा है a printer's ink pad is at the end of service light please contact इप्सवन support और इसका solution कैसे होता है तो चलिए मैं आप लोगों को दिखाता हूं अगर आप पींडर में ऐसा problem आया है तो आप मेरे पास call कर सकते हैं मैं आपका पींडर online ही reset कर दूंगा और मैरा decision में number रहेगा तो देख सकते हैं मैं इसको reset करूंगा भी इसको सभी करूंगा देखिए printer में अभी इसका red light blinking हो रहा तो देखिए मैंने जैसे इसको इनिसिलाइज कर दिया यहां पर आपको बोल रहा है टांड आप फिंटर तो मैं अभी इसका जो पिंटर है पिंटर को मैं टांड अप करता हूँ देख सकते हैं अभी इसका रेड लेड ब्लिंकिंग आ रहा है देख सकते हैं तो मैं इसको पिंटर को अभी बंद करूँ इधर से देख सकते हैं बंद कर दिया फिर से इसको चालू करते है देख सकते हैं मैंने चालू कर दिया और इसका म पिंडर में ऐसा सेम प्रोब्लम आया है तो आप मेरे पास कॉल कर सकते हैं मैं आपका पिंडर ओनलाइन रिसेट कर दूँगा कोशसब्लम आप में और और एक बंद कर दिया कि इसको छालू करते है तो पिर से चलू कर दिया देख सकते हैं देखीए कैं देख सकते हैं तैंक य्य। कैस्ट